दसवीं कक्षा प्रश्नावली चार पॉइंट चार का पांचवा क्वेश्चन इस प्रकार है कि क्या परिमाप 80 मीटर और क्षेत्रफल 400 मीटर स्क्वायर का पार्क बनाना संभव है? अगर संभव है तो आपने लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है। अब लंबाई चौड़ाई की बात की गई है तो निश्चित ही पार्क कैसा होगा? आयताकार होगा। ठीक है, लंबाई और चौड़ाई हमने ज्ञात करनी है तो निश्चित ही पार्क क्या होगा? आयताकार होगा। तो पार्क की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है, वही हम मान लेते हैं। माना पार्क की लंबाई, ठीक है, लंबाई हमने मान ली एक्स और चौड़ाई, चौड़ाई हमने मान ली है वाई। ठीक है, लंबाई और चौड़ाई हमने मान ली है। तो अब प्रश्न अनुसार जो भी इसने प्रश्न में दिया है, अतः क्षेत्रफल की बात कही है, क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। क्षेत्रफल है लंबाई गुणा चौड़ाई, यानी कि x गुणा y कितना है आपका 400 मीटर स्क्वायर। ठीक है, x और y की गुणा 400। और परिमाप, तो परिमाप होता है, परिमाप होता है दो ब्रैकेट लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी कि x plus Y, ये मान दिया आपको 80, तो यहाँ से x plus Y का मान आपको मिल जाएगा 80। ये दो यहाँ पे ब्रैकेट से बाहर है तो इधर आके भाग में आ जाएगा इसके, ये हो जाएगा 40, 40, तो x plus Y बराबर 40। तो दो समीकरणें आपको मिली है, एक आपको यहाँ और एक आपको यहाँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से x का मान या y का मान निकाल के, यहाँ से मैं y का मान निकाल देता हूँ, ये हो जाएगा 40 माइनस एक्स। ठीक है, तो y का मान मैं रख देता हूँ समीकरण एक में। ठीक है, y का मान एक में रखने पर, ठीक है, y का मान मैं समीकरण एक में रख देता हूँ। यहाँ पर x और y का मान है मेरे पास 40 माइनस एक्स और बराबर है 400। तो इसकी मल्टीप्लिकेशन करते हैं अंदर, ये हो जाएगा 40x माइनस एक्स स्क्वेयर बराबर 400। अब सारी संख्याओं को बराबर से एक तरफ ले जाता हूँ मैं, तो एक्स स्क्वेयर बराबर से दूसरी तरफ जाएगा प्लस का हो गया, चालीस एक्स दूसरी तरफ जाएगा माइनस का हो गया, और इधर प्लस के 400 बराबर जीरो।
तो यहाँ पर भी एक द्विघात समीकरण हमें मिली है। यहाँ पर भी हम स्थिति को देख लेते हैं कि ये संभव है या नहीं। तो वही बी स्क्वेयर माइनस चार इसी निकाल लेंगे हम। बी स्क्वेयर यानी कि चालीस का स्क्वेयर माइनस चार, ए मतलब एक और सी मतलब चार सौ बराबर जीरो। ये लिखने की जरूरत नहीं है। तो चालीस का स्क्वेयर हो जाएगा यहाँ से सोलह सौ माइनस और यहाँ पे भी सोलह सौ। तो जो स्थिति आई है डी का मान क्या है यहाँ पे जीरो के बराबर आया है। तो क्या होंगे इसके दो समान मूल होंगे। तो देखते हैं क्या है दो समान मूल। माइनस द्विघात सूत्र का प्रयोग करते हैं हम। तो माइनस के बी यानी कि माइनस के चालीस, एक माइनस पहले ही है बाहर, प्लस माइनस वर्गमूल कितना आया है जीरो, तो वर्गमूल के अंदर जीरो है बटे दो। तो यहाँ से आ जाएगा ये माइनस माइनस प्लस प्लस के चालीस बटे दो बीस, दो से काट के चालीस को आ गया बीस, क्योंकि वर्गमूल के अंदर जीरो है तो इधर ऐसा खत्म ही हो गया है, और चालीस बटे दो बचा है, काट के आ गया बीस, यानी कि जो वाई एक्स का मान आया है हमारा बीस, तो पार्क की लंबाई कितनी आ गई है बीस। तो चौड़ाई निकालने के लिए चाहे यहाँ पर मान रखते हैं चाहे यहाँ पर रख देते हैं हम। अगर यहाँ पर मैं एक्स की जगह बीस रखूँगा तो बीस दूसरी तरफ जाके चालीस में से माइनस हो जाएगा, तो वाई भी कितना आएगा बीस, यानी कि लंबाई और चौड़ाई दोनों क्या है समान है। ठीक है, तो ये दो समान मूल इसके होंगे बीस और बीस, यानी लंबाई भी बीस और चौड़ाई भी हमारी बीस हो जाएगी। तो ये था चार पॉइंट चार का पांचवा क्वेश्चन।